मैं हूं आपकी Host Mehnaz Javed और आप देख रहे हैं Sanjha Pakistan. Sanjha Pakistan नाम है एक सोच, एक जद्दोजहद और एक विजन का। Sanjha Pakistan के पहले सीज़न की तरह इस सीज़न में भी आप जान पाएंगे मसीही औरत का अंदाज़ क़यादत। नाज़रीन, Sanjha Pakistan के इस प्रोग्राम में मैं कोशिश करूँगी अपनी मसीही ख़वातीन की कोशिशों, मेहनतों और आवाम के लिए की गई खिदमात को आपके साथ शेयर करने की। आज की हमारी मेहमान एक ऐसी खातून हैं जो कि ह्यूमन राइट्स डिफेंडर, ख़वातीन के राइट्स के लिए दिन रात मेहनत करती हैं और मुख्तलिफ़ फोरम्स के ज़रिए अवेयरनेस देती हैं। और सबसे जो अहम उनका तारुफ़ है वो हैं एडवोकेट हाई कोर्ट। आइए मिलते हैं हमारी आज की मेहमान से। जी नादिया, आपको Sanjha Pakistan के प्रोग्राम में खुश आमदीद।
Thank you आपका कि आपने एक खूबसूरत सा प्रोग्राम तरतीब दिया हुआ है जो कि सिर्फ़ और सिर्फ ख़वातीन को, जो हमारे क्रिश्चियन ख़वातीन हैं, उनके काम को सराहता है।
जी बिल्कुल नादिया, हमारे नाजरीन के साथ जैसा कि मैंने पहले सीज़न में भी हमेशा ये शेयर किया कि हम लोग कोशिश करते हैं कि अपनी मसीही ख़वातीन की जितनी भी उनकी अपनी कम्युनिटी के लिए ख़िदमात हैं, जो भी उनकी स्ट्रगल है, उसको नाजरीन के साथ शेयर किया जाए। तो नादिया साहिबा, सबसे पहले मैं पूछना चाहूँगी, आप हमारे नाजरीन को बल्कि बताएं कि किस तरीके से आपने स्ट्रगल की और किस तरीके से अपने करियर का आगाज़ किया।
आ, मैं कहती हूँ कि मेरा आ, जो कैरियर है वो बहुत एक रोलर कोस्टर की तरह कि मैं प्री मेडिकल की स्टूडेंट थी और मेरा I mean हर बच्चे की तरह डॉक्टर बनने का ख्वाब था। डॉक्टर वहाँ पे नहीं जा सकी। फिर मैंने जर्नलिज़्म के साथ ग्रेजुएशन की और मास्टर कर, करने के लिए ग्रेजुएशन करने के बाद सॉरी मैं बैंक में चली गई। इन बिटवीन मैं साथ साथ पढ़ा रही थी क्योंकि मैं अपने एक्सपेंस खुद बेयर कर रही थी।
अच्छा, टीचिंग का भी आपने जो है वो फरीज़ा सर अंजाम दिया।
हाँ जी। जी बिल्कुल, और साथ साथ अपने एक्सपेंस पूरे करके मैं साथ में ग्रेजुएशन के बाद मैं एक बैंक में इंटरव्यू दिया और मेरी वहाँ पे सिलेक्शन हुई और वहाँ पर मैंने देखा कि हम यहाँ पे रुक रहे हैं क्योंकि बैंक में एक अरसे के एक टाइम फ्रेम है जिसके अंदर आप रह के जॉब कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो उसके बाद मैंने साथ साथ पढ़ना शुरू किया, लॉ भी स्टार्ट किया बैंक के अंदर जॉब करते करते। लॉ कंप्लीट हुआ, बैंकिंग छोड़ के वकालत में आ गई क्योंकि लोगों ने मुझे बहुत डिसहार्ट करने की कोशिश की।
कि आप एसी में बैठ के करने वाली जॉब छोड़ के एक वो वाली जॉब में आ गई हैं जहाँ पे सारा टाइम आपको धूप में रहना है, मर्दों के अंदर रहना है। तो मैंने कहा चलें सीखने का मौका है, आप हर दिन एक नई चीज़ सीखते हैं। तो वो मैं सीखते गई, साथ साथ मैंने मास्टर्स भी अपना क्लियर किया उसमें पॉलिटिकल साइंस में। तो ये मेरी जर्नी और अभी मुख्तलिफ़ लोगों से सीख रहे हैं, सीनियर से सीखते सीखते लोगों के साथ काम कर रहे हैं। ख़ास तौर पे जो मेरा पर्पज़ है कि हम फ़ीमेल्स को स्ट्रॉन्ग करें। यहाँ पे हमारी फ़ीमेल के बहुत सारे मसाइल आते हैं, आप भी वाकिफ़ हैं, हम आए दिन मीडिया पे सुनते रहते हैं कि ये हो गया। तो ज़रूरी है उन लोगों तक रसाई हासिल की जाए, क्योंकि मैं एक फ़ीमेल हूँ तो मेरे हमेशा सॉफ्ट कॉर्नर जो है वो फ़ीमेल के लिए होगा। तो मैं इस तरह बढ़ रही हूँ और मैं कह सकती हूँ कि मेरे इस सारे सफ़र के अंदर मेरी मदर और मेरे फ़ादर ने हमेशा मेरा साथ दिया और इनसे ही मुझे चीज़ें मिली, क्योंकि मेरे फ़ादर पुलिस में थे तो वो लोगों का साथ देना वो ऑलरेडी वो करते थे। इस तरह मेरा लॉ से भी ताल्लुक़ था और मदर जो थी वो थोड़ा सा जब यंग एज में थी तो पॉलिटिकली पीपल्स पार्टी के साथ वो रह चुकी हैं। जब सड़कों के ऊपर एहतजाज होता था ह्यूमन राइट्स के लिए आसमा जहांगीर वगैरह के साथ, तो उस टाइम पे तो वो मुझे बाय ब्लड इनसे दो चीज़ें मिली थी, तो उसी के मुताबिक मैं आगे बढ़ी।
तो वो उनके साथ होती है। ठीक है। तो नादिया, जैसे आप बता रहे हैं कि आपका पैशन या आपका शौक़ तो डॉक्टर बनना था और फिर आप बैंक की तरफ चले गए, बैंकिंग में आपने कुछ साल गुजार दिए बैंक में। तो ऐसी कौन सी चीज़ थी या ऐसा मतलब कौन सा कोई वाक़या ऐसा था जिस जो आप जो था वकालत की तरफ आ गई?
आ, मेरे पास बेसिकली मैं बैंक के अंदर वो उस डिपार्टमेंट में थी जो रिकवरी और लिटिगेशन डिपार्टमेंट था। हमारा काम था कि हम लीगल केसेस को भी देखते थे,
यानी पहले से ही आपका रुझान वकालत की तरफ था।
उस पे जब वो करते थे तो फिर इंटरेस्ट पैदा हो गया और मुझे एक दो वकील ने भी बहुत अच्छे तरीके से मोटिवेट किया कि बेटा आप इस पे ट्राई करो, आपके लिए अच्छा होगा आपकी फ़ील्ड के साथ। गो के वो समझ रहे थे कि मैं सिर्फ जैसे फ़ीमेल होती है मोस्टली, अब हमारी क्रिश्चियन फ़ीमेल्स भी बहुत सारी लॉ ग्रेजुएट हैं, लाइसेंस होल्डर हैं, लेकिन प्रैक्टिस नहीं करती। तो मैंने वो उसको ऐसे नहीं किया कि मैं एक चीज़ ले के रख लूँ, मैंने कहा इसको प्रैक्टिकली वर्क में लेके आया जाए ताकि हम हमारे यहाँ बेसिकली क्रिश्चियन में एक है कि आप ह्यूमैनिटेरियन वर्क आपने करना है, क्रिश्चियनिटी बेस्ड ही इसी के ऊपर है, तो हम उसको लेके आगे चलते हैं।
हमारी जो टीचिंग्स हैं उसके मुताबिक।
जी बिल्कुल, हमारी टीचर्स के मुताबिक।
तो नादिया, जैसे आप कह रहे हैं कि लोगों ने आपको, कुछ लोगों ने डिस्करेज भी किया कि आप मतलब वकालत में जा रहे हैं, वहाँ पर ये मुश्किलात होंगी, तो एक मसीही ख़ातून होते हुए आप क्या समझते हैं कि जब आपने वकालत शुरू की तो कौन कौन से मसाइल थे, कौन कौन से चैलेंजेस थे जो आप लोग आपने फेस किए एक मसीही औरत होते हुए?
मसीही औरत होते हुए एक तो हमें चैलेंज होता है फ़ीमेल होने के नाते, लेकिन जब आ, वो रिस्क जो है ना, अगर वो फ़ीमेल क्रिश्चियन हो जाएगी तो सबसे पहला रिस्क क्या होता है कि आप किसी भी प्रोफेशन में, इवन कि हम लोगों ने स्कूलिंग में और कॉलेज में भी इस तरह की एक डिस्क्रिमिनेटरी वे देखा है कि आपको कहते हैं कि आप क्रिश्चियन लगते ही नहीं हैं, खाने पीने से, बोलने चालने से, पहनने से, ये चीज़ें वो हाईलाइट करते हैं, जिसके ऊपर हमें अगर और कोई होता तो वो कमज़ोर लड़की जो होती है हमारी, जहाँ पे उसकी प्रॉपर तरीके से अपब्रिंगिंग नहीं हुई, तो वो कहती है कि ठीक है मैं नहीं लगती तो मैं इधर को चली जाती हूँ।
बिल्कुल, वो एक शायद तरीक़ेकार होता है आपको डिस्ट्रैक्ट करने का।
जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही हुआ। और अगर वकालत में आ गए तो वकालत में भी मुझे इस तरह के सवालात का सामना करना पड़ा, जो कि मैंने बहुत ही खुश उसलूबी से उनका आंसर दिया और सर्वाइव करना शुरू किया उनके साथ। और फिर आते आहिस्ता आहिस्ता फिर हमने देखा कि प्रोफेशनली जेलसी में वो जब क्रिश्चियंस के पास कोई क्लाइंट आ रहा है तो वो बता देते थे। मैं जब वकालत में गई तो मुझे कहते हैं कि यहाँ से आगे जाओगे ना तो यहाँ पे फ्रॉडिये वकील दो नंबर बैठे हुए हैं। मुझे बड़ी क्यूरियोसिटी हुई कि ये कैसी बात है कि सबको अगर पता है कि ये फ्रॉडी हैं, ये दो नंबर वकील हैं, तो क्यों? मैंने वो जानना शुरू किया तो पता चला ये क्रिश्चियंस हैं। यानी आपके लिए इस तरह की कैंपेन भी की जाती है ताकि आपके पास कोई नया वकील भी ना जाए और साथ में क्लाइंट्स को भी डिस्करेज इस तरह किया जाता है।
क्लाइंट्स भी ना आए। जी नादिया, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने हमारे नाज़रीन को लॉज़ के बारे में बताया है और किस तरीके से हम लोग जो है वो कोर्ट्स तक रसाई हासिल कर सकते हैं, कौन कौन से तरीके हैं हमारे पास वो आप बता रही हैं। तो क्योंकि हमारे पास वक्त बहुत कम है, बहुत सी बातें हैं जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ ताकि आपके ज़रिए मैं अपने नाज़रीन तक पहुँचा सकूँ, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम का मकसद है कि हम अपनी मसीही ख़वातीन की स्ट्रगल के साथ साथ उनकी जो आ, कामयाबियों से उन्होंने जो कुछ हासिल किया है और जो कुछ वो चाहती हैं कि अपनी क्रिश्चियन ख़वातीन के लिए करें, और जैसे कि हमारे प्रोग्राम का मकसद है अपनी क्रिश्चियन ख़वातीन और क्रिश्चियन बच्चियों को बेहतर तरीके से उनको वो क्या चाहती हैं अपने नस्बुलैन के लिए, कैसे वो आगे बढ़ना चाहती हैं, उसके बारे में नादिया मैं थोड़ा सा आपसे बात करना चाहूँगी कि हमारे नाज़रीन को, स्पेशली ख़वातीन को बताएं, मतलब मसीही औरत होते हुए जो मसाइल दरपेश हैं वो किस तरीके से इन कवानीन के ज़रिए बच सकती हैं।
सबसे पहले जब भी आपको पता चल रहा है कि कोई भी ऐसा पर्सन मेल या उसकी फैमिली मेम्बर में से कोई भी फ़ीमेल आ रहा है जो आप में ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा है, आप अपनी फैमिली से डिस्कस करें। और अगर कोई रास्ते में आते जाते छेड़ता है, जो कि हमारे यहाँ एक टैबू समझा जाता है कि भी बताना नहीं है घर पे कि लड़की की इज़्ज़त जो है वो ख़राब होगी, तो घर वालों को चाहिए कि उसी टाइम पे उस पर एक्शन लें। लड़का एक हद से बढ़ रहा है कोई पर्सन, तो उसको घर वाले एक्शन लेके थाने में उसकी एफ आई आर करवाएं कि हमारी लड़की को तंग किया जा रहा है, हरासा किया जा रहा है। क्योंकि लड़की की सिक्स सेंस जो होती है वो बाय बर्थ उसको मिली होती है कि वो अपने इर्द गिर्द जो कि ना खुशगवार, जो उसको नहीं पसंद वो नज़र है, वो उसको फ़ौरन भांप लेती है। तो वो चीज़ की जाए ताकि हम आगे बढ़ने वाले जो फ्यूचर में प्रॉब्लम्स आएंगी उससे बच सकें। और अगर खुदा न खास्ता अगर कुछ हो गया है तो उसके लिए प्रॉपर कानूनी मदद लें और कोशिश करें कि हम क्रिश्चियन होने के नाते क्रिश्चियन लोगों के पास, क्रिश्चियन लॉयर्स के पास जाएं, क्योंकि वो आपको बेहतर तरीके से इस सेंस में बताएगा, क्योंकि उसको दर्द होगा आपके मज़हब का। तो ये ज़रूरी है कि हम हिम्मत ना हारें और कोशिश करें कि अगर इस तरह की कोई प्रॉब्लम आ गई है या हमारे ख़ुद को आई है या फैमिली मेम्बर में से किसी और के साथ आई है, रिश्तेदारों में या मोहल्ले में आए, तो एक दूसरे को सही गाइड करें, ना कि डर के एक जगह पे दुबक के बैठ जाएं।
जी बिल्कुल, बहुत खूबसूरत पैगाम नादिया आपने हमारे नाज़रीन को दिया है कि हमें मसीही होते हुए अपने किरदार से बताना है कि हम मसीही हैं, ना कि इस तरह की हरकतें करके। तो नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम का जैसे मैं बता रही हूँ बार बार के मकसद है कि हम ख़वातीन की स्ट्रगल के बारे में, उनकी जो जो उन उन्होंने चैलेंजेस फे, फेस किए हैं उनके बारे में, उनकी जो कामयाबियाँ हैं उसके बारे में आपको बताएं। लेकिन इसके साथ साथ जैसे आज के प्रोग्राम में यकीनन आपने बहुत सी नई बातें सीखी होंगी। तो मेरे इस प्रोग्राम का मकसद यही है कि मैं अपनी मसीही ख़वातीन को, मसीही बच्चियों को उनके जो राइट्स हैं, उनके जो उनके हकूक़ हैं उसके बारे में हम आगाह करें। तो यकीनन हम अपने आइंदा आने वाले प्रोग्राम्स में भी और बहुत सारी ख़वातीन से आपको मिलवाएंगे और उनसे जब बातचीत करेंगे तो उनके ज़रिए हम आप तक यही पैगाम पहुंचाएंगे, आप लोगों को ख़वातीन के राइट्स के बारे में बताएंगे और बहुत सी इस तरह के जो मुस्बत चीज़ें हैं उससे आपको आगाह करेंगे। और हमारे प्रोग्राम का वक्त क्योंकि ख़त्म हो गया है, बहुत सी बातें थी जो कि मैं नादिया से पूछना चाहती थी, लेकिन यकीनन हम किसी और फोरम पे जो है इन बातों को डिस्कस करेंगे। बहुत से लॉज़ हैं जिनके बारे में आपको अवेयरनेस होनी चाहिए। इसके साथ मैं ये भी बताती चलूँ कि और भी बहुत सारे टीवी चैनल्स हैं, फोरम्स हैं जिन पर नादिया इन लॉज़ के बारे में अवेयरनेस देती हैं, तो यकीनन आप उन प्रोग्राम्स को भी देखिएगा। और Sanjha Pakistan का वक्त ख़त्म हो गया है, यकीनन आपको हमारा आज का ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। देखते रहिए Sanjha Pakistan.